chattisgarh में मतदान के दूसरे चरण में सत्तर सीटों पर हो रहे मतदान की पोल खुली। दुर्ग कलेक्टर द्वारा किए सर्वे और निर्देश की मतदान केंद्रों में अनियमितता नजर आई। बुजुर्ग दिव्यांग मतदान करने व्यवस्था को लेकर खासे परेशान देखे गए।
chattisgarh विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में शुक्रवार को 70 सीटों पर हो रहे मतदान में बुजुर्गों, दिव्यांगों को दी जाने वाली सुविधाओं की पोल खुलकर रह गई। दुर्ग विधानसभा शहर क्षेत्र में कई जगहों के मतदान केंद्रों में मतदाताओं की उत्सुकता देखते ही बन रही थी। लोग बड़े ही उत्साह के साथ अपना कीमती वोट करने मतदान केंद्रों तक पहुंच रहे थे। इसी कड़ी में शहरी क्षेत्र के मतदान केंद्रों में दिव्यांगों के लिए कोई व्यवस्था नजर नहीं आई और न ही पोलिंग बूथ पर कोई व्हील चेयर मिली और न ही बुजुर्गों को बूथ क्रमांक तक पहुंचाने वाला कोई मिला। बस मतदान करने पहुंच बुजुर्ग इधर उधर भटकते नजर आए। बता दें कि पूर्व में कुछ दिनों पहले दुर्ग कलेक्टर के द्वारा सर्वे करवाया गया था, जिसमें बुजुर्ग सिटीजन लोगों को अपने घर से मतदान का प्रयोग कराने योजना बनाई गई थी। जिला प्रशासन की इस बड़ी लापरवाही के चलते अधिकांश मतदान केंद्रों में बुजुर्ग और दिव्यांगों को परेशानियों का सामना करते देखा गया। बहरहाल कुछ समय के बाद व्यवस्था को दुरुस्त भी करवाया गया। ग्रैंड ACN news के लिए नसीम फारूकी की report.